दोस्तों आज तारीख है एक जनवरी दो हज़ार बीस। आज हम जानेंगे कि देश में कोरोना कैसे आया।
अबे दो हज़ार चौबीस है आज।
अच्छा, आज एक जनवरी दो हज़ार बीस नहीं है, अच्छा दो हज़ार चौबीस चल रहा है क्या? तो ये एप्पल टाइम में पीछे पीछे क्यों जा रहा है? दोस्तों iPhone 16 की जो लॉन्चिंग हुई है उससे एक्सपेक्टेशन बहुत ही ज़्यादा थी कि एंड्रॉयड में जिस तरह के फीचर्स आ रहे हैं, एंड्रॉयड फ़ोन्स में जिस तरह के ए आई यूटिलिटीज आ रही है, उस तरह का सब कुछ iPhone sixteen, sixteen Pro Max, sixteen Plus जितने भी उसके आसपास के वेरिएंट्स हैं सब में मिलेगा। लेकिन मगर अगर ऐसा कुछ भी हुआ नहीं, हालांकि कुछ कुछ जगह पे आईफोन ने झकास काम किया है, लेकिन कुछ कुछ जगह पे बिल्कुल ही थकावट वाला काम किया है आज के टाइम में। मेरा टेबल गिरते गिरते रुक गया, टेंशन मत ले भाई, तेरे पे आईफोन नहीं रखेंगे हम लोग, वैसे भी अपने को देगा कौन अभी। तो iPhone sixteen, iPhone sixteen Plus, iPhone sixteen Pro and iPhone sixteen Pro Max, इस तरह के चार वेरिएंट आईफोन की इवेंट में नजर आ गए हैं। काफी कुछ नया है, काफी कुछ पुराना है, काफी कुछ बेटर है, काफी कुछ और भी बेटर हो सकता था। सब कुछ आज के इस वीडियो में हम जानेंगे, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। मैं हूं प्रतीक, आप देख रहे हैं Tech Table three sixty. बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों iPhone 16 और iPhone sixteen Plus को लेके बहुत ज्यादा हंगामा है। पूरे साल में एक ही इवेंट होती है एप्पल की, पूरे साल में एक ही ऐसी इवेंट होती है स्मार्टफोन वर्ल्ड की, जिसका कि लोगों को बहुत ज्यादा इंतजार रहता है कि यहाँ पे हमें कुछ ना कुछ स्पेशल देखना देखने मिलेगा। लेकिन कुछ कुछ ही स्पेशल देखने मिलता है, बाकी सब तो नॉर्मली होता है, जैसा कि पिछले साल होता है वैसा ही।
जैसा कि पिछले साल होता है वैसा ही।
तो अब इस साल एप्पल आपके लिए नया क्या लेके आया? तो पहली बात तो यहाँ पे एप्पल iPhone 16 और iPhone sixteen Plus दोनों की डिस्प्ले में कुछ भी नया लेके नहीं आया है। Same size, same display size iPhone sixteen और sixteen Plus में दी गई है, जो आईफोन फिफ्टीन और फिफ्टीन Plus में थी। है ना कमाल की बात, सेम डिस्प्ले मिल रहा है, आईफोन फिफ्टीन लो या सिक्सटीन लो, क्या बात है। इवेंट दो हज़ार चौबीस में हुई है वैसे, इस साल बता दूं आप। अब बात करते हैं कुछ अच्छे फीचर की भी iPhone 16 और sixteen Plus में। यहाँ पे जो अच्छी बात मुझे लगी है वो है प्रोसेसर की। आईफोन का A eighteen processor है जो कि sixteen, sixteen Plus, sixteen Pro और sixteen Pro Max चारों डिवाइस, चारों वेरिएंट्स में दिया गया है, जो कि अच्छी बात है। इसमें कंजूसी नहीं करी है एप्पल ने, पूरा एप्पल खाने को दिया है, आधा नहीं दिया है। लेकिन एक गल, एक चीज में यहाँ पे डिफरेंस जरूर मैं आपको बताना चाहूंगा कि ए एटीन जो iPhone 16 और sixteen Plus में आपको मिल रहा है उसमें थ्री कोर मिलेंगे आपको, और जो three core G P U basically आपको मिलेंगे, और जो sixteen Pro और sixteen Pro Max में है उसमें आपको फाइव कोर जी पी यू मिलता है। यानी कि iPhone 16 वालों को थोड़ा चलो कम दिया, लेकिन दिया तो सही। बात मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूंगा कि ए एटीन का जो प्रोसेसिंग पावर है वो compare to iPhone twelve forty percent ज्यादा है, थर्टी परसेंट ज्यादा है iPhone fifteen से। तो प्रोसेसिंग पावर में आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा और ये बात क्लियर है। हालांकि जब फोन लॉन्च होगा, यूज होगा, तब कितना हीट होता है, कितना बैटरी कंज्यूम करता है, वो तो आने वाले टाइम में ही पता चल पाएगा। लेकिन हाल फिलहाल ये मान के आईफोन के सभी फैंस पेंडे, कचौरी, समोसे, कुछ भी बांट सकते हैं कि भी चलो better G P U, better C P U मिला है, बेटर प्रोसेसर मिला है। लेकिन यस, जो भी इवेंट है, इवेंट के हिसाब से अगर देखें तो अपार्ट फ्रॉम जो A eighteen Procssor जो फास्टेस्ट प्रोसेसर है, which is very good processor, अभी तक का स्मार्टफोन इंडस्ट्री का सबसे फास्टेस्ट प्रोसेसर आईफोन ने अपने डिवाइस में दिया है, which is again a good thing. दोस्तों कैमरे की बात करें तो सोलह और सोलह Plus में आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का वाइड लेंस कैमरा दिया गया है और बारह मेगापिक्सल का जो है एक टेलीफोटो कैमरा लेंस दिया गया है जो कि टू एक्स जूम तक सपोर्ट करेगा। मैंने सही कहा, टू एक्स तक ही सपोर्ट करेगा, फाइव एक्स तक सपोर्ट नहीं करेगा। अब बात करें iPhone 16 Pro और sixteen Pro Max की, जो कि महंगे एक लाख ऊपर के फोन है, उसमें आपको अड़तालीस मेगापिक्सल का वाइड लेंस मिला है, अड़तालीस मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस मिला है और बारह मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस मिला है जो कि फाइव एक्स तक जूम होता है। यार ये लोग, मुझे ऐसा लगता है कभी कभी कि आईफोन या एप्पल चाहता ही नहीं है कि जो उसके सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस या वो जो सीरीज होती है जो अंडर वन लाख, वो उसमें कोई लोगों को इंटरेस्ट हो, क्योंकि उसमें बेचारों को इतना गरीब बता देते हैं, इतनी गरीबी वाली चीज़ें देते हैं, इतनी पुरानी चीज़ें देते हैं, और प्रो और प्रो मैक्स में वही चीज़ दे देते हैं जो इसमें बेटर है। ये कौन सी स्ट्रेटेजी है एंड्रॉइड वाले हम जो फ़ोन यूजर्स हैं उनको समझ में कभी आई नहीं, कभी आने वाली है नहीं। वैसे अगर बात करें रिफ्रेश रेट की और डिस्प्ले की, तो अभी भी आपको सोलह और सोलह Plus में साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है। आ, मेरे फ़ोन में वैसे अभी नब्बे हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है जो मैंने पिछले साल लिया था। साल दो हज़ार चौबीस में एप्पल के इवेंट में जो फ़ोन लॉन्च हुआ है उसमें साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। या वाह, साठ हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको दो हज़ार चौबीस में मिलेगा सोलह और सोलह Plus में। सोलह की प्राइस सेवेंटी नाइन थाउजेंड है, सोलह Plus की प्राइस दस बारह हज़ार उसमें ऐड कर लो। बात करें दोस्तों सोलह Pro और सोलह Pro Max में आपको one twenty hertz refresh rate मिला है। It is very good. Display size भी बड़ी है, यहाँ पे फिफ्टीन Pro की सिक्स पॉइंट वन इंच थी, यहाँ पे सोलह Pro की six point three inch display size कर दी गई है। जहाँ फिफ्टीन Pro Max में display size six point seven inch थी, उसको बढ़ा के सोलह Pro Max में कर दिया गया है सिक्स पॉइंट नाइन इंच। वाह, दो इंच बढ़ा दी गई है। मतलब सिक्स पॉइंट नाइन इंच का फोन कुछ ज्यादा बड़ा नहीं हो जाएगा क्या? बताते हो भाई आईफोन वाले यूजर्स, कमेंट करके जरूर जाना इस बारे में। So overall yes, display size बड़ा ही है। मतलब प्रो और प्रो और प्रो मैक्स वाले जितने भी यूजर है ना, उनको तो बहुत ही चीजें भर भर के दी है, लेकिन जो स्टैंडर्ड डिवाइस और प्लस डिवाइस है उसमें ठीक ठाक बढ़ोतरी हुई है। क्या बात मुझे यहाँ पे ये लगी है कि कैमरा बटन जो आईफोन ने इस साल, इस साल लॉन्च किया है सोलह के सभी वेरिएंट में, वो सभी वेरिएंट्स में दिया गया है। ऐसा नहीं है कि भाई गरीबों वाले को नहीं दिया। भाई अस्सी हज़ार वाले iPhone sixteen, sixteen Plus और कहाँ डेढ़ लाख का सोलह Pro Max, डिफरेंस ज़्यादा है तो बोलना पड़ता है अमीर गरीब, ऐसा कुछ समझा करो बात को। सोलह, सोलह Plus, सोलह Pro और सोलह Pro Max चारों वेरिएंट में कैमरे का कैप्चर बटन दिया गया है, जिसका यूज आप अलग अलग तरह से कर सकते हो। Zoom zoom in, zoom out, कैमरे का जो मोड है उसको चेंज करना, एंगल्स चेंज करना, बहुत सारे अच्छे अच्छे फीचर्स जो है वो इसमें दिए गए हैं, which is good. ये सच में एक इनोवेटिव चीज़ है एप्पल की तरफ से इस साल दो हज़ार सोलह की। और इस बार मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ, ये सच में इनोवेटिव चीज़ है iPhone 16 की।
दोस्तों Apple Intelligence सबको लग रहा था कि इस साल लॉन्च होगा, इवेंट में दिखेगा, लेकिन इवेंट में दिखा, टाइटल दिखा Apple Intelligence का, लेकिन जिस तरह के जो एडवांस फीचर आज के टाइम में हम जेमिनाई और चैट जीपीटी में यूज़ करते हैं, उस तरह के एडवांस फीचर अभी तक कंप्लीटली आईफोन में नहीं आए। हालांकि आने वाले एक साल में आ जाएंगे ऐसा बोला जा रहा है, कुछ महीनों में तो कुछ कंट्रीज में रिलीज भी हो जाएंगे। सो बेसिकली यहाँ पे जो एआई फीचर आपको फिलहाल iPhone 16 के साथ मिलेंगे वो कुछ इस तरह से होंगे कि आप ईमेल टाइप कर रहे हो और तो ईमेल में आपको ऑटो सेशंस आ जाए, प्रॉम्प्ट आ जाए, आपका ईमेल ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाए, जैसा कि सैमसंग के फोन में आज के टाइम में मिलता है। उसके अलावा इमेज जनरेट कर सकते हो आप, इसके अलावा आप स्टिकर्स जनरेट कर सकते हो कुछ भी लिख के। तो ये कुछ अच्छे अच्छे फीचर्स हैं। और सीरी को थोड़ा बेटर किया गया है, पढ़ा लिखा के सीरी को थोड़ा और ज़्यादा, पहले बैचलर थी अब उसको मास्टर कर दिया गया है, तो सीरी को बेटर किया गया है ऐसा इवेंट में बताया गया है। सो ओवरऑल एआई भले ही पूरा ना दिखाओ, लेकिन एआई का ट्रेलर ज़रूर दिखा है और iPhone 16 यूजर्स में ये चीज़ देखने मिलेगी यूजर्स को। बट एक चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा कि Apple Intelligence में एआई फीचर में जो एक कमाल की चीज़ करी गई है वो है कि आपकी प्राइवेसी का बहुत ध्यान रखा गया है। जहाँ आज के टाइम में आपका डेटा कलेक्ट करके अपने एआई मॉडल को हर कोई कंपनी इंप्रूव कर रही है और आपके डेटा का यूज़ किया जा रहा है, वही एप्पल आपके डेटा को सिक्योर रख के अपने एआई मॉड्यूल को इंप्रूव करेगी और आपको बेटर रिजल्ट देगी। सो अगेन ये एक प्लस पॉइंट है एप्पल का। बेसिकली Apple Intelligence काम कैसे करेगा, कैसे सिक्योरली अपने मॉड्यूल को इंप्रूव भी करेगा, आपका डेटा सिक्योर भी रखेगा। तो सिंपल है, एक बहुत बड़ा क्लाउड नेटवर्क हुआ जो इसको कि सिक्योर रखा जाएगा, आपका डेटा उसी क्लाउड नेटवर्क तक ही रहेगा, एप्पल के सर्वर तक उसकी इंफॉर्मेशन नहीं जाएगी, लेकिन आपको रिजल्ट एप्पल के सर्वर से मिल जाएंगे। सो ओवरऑल अगर एक तरह से देखो तो फास्टेस्ट प्रोसेसिंग आपके डिवाइस में हो रही है, क्लाउड नेटवर्क में हो रही है, आपका डेटा जो है वो किसी भी सर्वर पर स्टोर नहीं किया जा रहा है, और ये एक प्लस पॉइंट है Apple Intelligence का। एंड अगर इसमें थोड़ा टाइम लगा है एप्पल को लॉन्च करने में सिक्योरली, तो वो लगना भी चाहिए, क्योंकि डेटा की प्राइवेसी, डेटा की सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा मैटर करती है आज के टाइम में। और एप्पल हमेशा जाना जाता है अपनी डेटा की सिक्योरिटी को लेके। ऐसा नहीं है कि मैं जाते जाते कुछ अच्छी बात करना चाहता हूँ एप्पल के बारे में, मैं सच में अप्रिशिएट कर रहा हूँ एप्पल के Apple Intelligence प्रोग्राम को, जो कि प्राइवेसी के साथ साथ एआई मॉड्यूल को इंप्रूव कर रही है। बैटरी की बात करें तो भाई एप्पल कभी बताता नहीं है कि उसके फ़ोन में कितनी बैटरी है, कितने एम एच की बैटरी है, बस ऐसा बोला गया है कि पिछले साल से ट्वेंटी परसेंट बेटर परफॉर्मेंस है। अब देखते हैं कितना बेटर है कितना नहीं है। एक और बात करें तो चार्जिंग जहाँ पे आज के टाइम में अस्सी वॉट मिलता है, एक सौ बीस वॉट तक मिल जाता है। एप्पल आपको wired charging, fast charging thirty watt maximum देगी, थर्टी what आपको मिलेगा और पच्चीस what wireless charging मिलेगा, जो कि आप मैक पे रख के चार्ज अपने फ़ोन को कर सकोगे। सो ठीक ठाक है, वही पुराना देसी दो हज़ार तेईस वाला इवेंट में जैसे था वैसा ही। बात करते हैं प्राइसिंग की, तो प्राइसिंग की अगर बात करें तो यहाँ पे आपको बेसिकली जैसे मैंने बताया चार अलग अलग वेरिएंट है iPhone sixteen, sixteen plus, sixteen Pro and sixteen Pro Max. sixteen की price seventy nine thousand nine hundred rupees है। वाओ, इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग करने का क्या फायदा मिला है?
sixteen Plus की अगर बात करें तो eighty nine thousand nine hundred है, सिक्सटीन से टेन थाउजेंड रुपीज़ ज़्यादा है। अब सिक्सटीन और सिक्सटीन प्लस में बहुत ज़्यादा अंतर है नहीं, सिर्फ डिस्प्ले साइज़ का ही अंतर है। तो आप सिक्सटीन लोगे तो सिक्स पॉइंट वन इंच की डिस्प्ले है, सिक्सटीन प्लस में सिक्स पॉइंट सेवन इंच की डिस्प्ले है। लेकिन मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप अगर फ़ोन ले रहे हो एप्पल का, तो आपके पास अगर अस्सी हज़ार रुपये है खर्चा करने के लिए एक स्मार्टफोन के पीछे, तो और अस्सी हज़ार साठ सत्तर हज़ार और जोड़ लो और प्रो और प्रो मैक्स सीरीज़ में जाओ। सिक्सटीन प्रो आपको मिल रहा है one one nine nine double zero, यानी कि एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये में आपको मिल रहा है सिक्सटीन प्रो। तो मैं यही मॉडल रेकमेंड करूंगा कि आपके आपको यही फ़ोन लेना चाहिए, because इसमें जो डिस्प्ले की साइज़ है वो स्टैंडर्ड है, अच्छी है, हैंडी है। इसके अलावा बहुत ज़्यादा बेटर एडवांस फीचर मिल रहा है सिक्सटीन और सिक्सटीन प्लस से। और एक अमेजिंग चीज़ ये है कि भाई आईफोन फिफ्टीन प्रो से iPhone sixteen Pro की प्राइस पंद्रह हज़ार रुपये कम कर दी गई है। इंडिया में, मेक इन इंडिया में आईफोन का प्रोडक्शन करने का ये बहुत ही अच्छा फायदा मिला है। पंद्रह हज़ार रुपये आईफोन फिफ्टीन प्रो से कम है iPhone sixteen Pro के, लेकिन फीचर्स काफ़ी अच्छे बेटर है। कुछ कुछ चीज़ों में और इम्प्रूवमेंट हो सकता था, मे भी आने वाले टाइम में शायद हो जाए। सिक्सटीन प्रो मैक्स की बात करें तो अगेन वो भी पंद्रह हज़ार कम है फिफ्टीन प्रो मैक्स से। जहाँ पे फिफ्टीन प्रो मैक्स एक लाख साठ हज़ार में मिलता था, वही सिक्सटीन प्रो मैक्स आपको एक लाख चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये में मिल रहा है। तो ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार रुपये कम है इस बार भी। सो यस, प्राइसिंग काफ़ी रीजनेबल रखी है, इंडियन मार्केट में काफ़ी रीजनेबल प्राइसिंग है। किसी बात का अगर बुरा लगा हो आईफोन फैंस को तो इग्नोर कर देना, लेकिन सच बात कड़वी तो लगती है कई कई बार में। तो आप iPhone sixteen लेना चाहोगे नहीं चाहोगे, क्या आप सोचते हो, कमेंट करके बताते रहना। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करते जाना, क्योंकि टेक्नोलॉजी, गैजेट्स, टिप्स, ट्रिक्स से जुड़े वीडियोस आपको टेक टेबल थ्री सिक्सटी पे रेगुलरली मिलते रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्माइलिंग, जय हिंद।